रिसेंटली मैंने सिम्फनी के cooler जो हैं वो ऑफलाइन जाकर चेक किए, जिनके मॉडल्स ऑनलाइन भी मिल रहे हैं। मैंने जाकर चेक किया तो सिम्फनी के कूलर्स जो थे, उनमें Honeycomb पैड्स जो हैं वो बहुत ही थिन है। आप खुद देख पाओगे अभी, मैं आपको दिखाऊँगी कि इनके बीच कितना गैप है। आपको साफ़ दिख रहा होगा, गैप है, थिन है, इस वजह से वाटर जो है पानी स्टे नहीं कर पाएगा लॉन्ग टाइम तक और आपको ठंडी हवा नहीं मिल पाएगी। कुछ साल पहले मेरे पास भी सिम्फनी का cooler था, वो इतनी अच्छी हवा नहीं देता था, तो मुझे ऐसा लगता था शायद लेटेस्ट कूलर्स में इतनी दम नहीं है, पुराने कूलर्स अच्छे होते होंगे। लेकिन जब मैंने लास्ट ईयर बजाज के दो cooler लिए तब मुझे पता चला कि सिम्फनी के cooler में अच्छी हवा नहीं है, बजाज के दोनों cooler बहुत अच्छे चल रहे हैं। इसलिए मुझे लगता है कि सिम्फनी के कूलर्स आपको नहीं लेना चाहिए। सिम्फनी का नाम है लेकिन वो इतनी अच्छी हवा नहीं दे पाते हैं।